हम लो फ्रेंड्स हम लो क्वेस्टन नमर थर्ड लेते हैं एक सटाइज 1.2 का अभाज गुर्ण खंजन भी दारा निम्रतिक पुडांकों के हम लोग क्या करते हैं पहले संख्याइज जो दी रहती है उनको अभाज गुर्ण खंजन निकालते हैं तो पहला है बारा पंद्रा और एक पेरिस क्या हो जाए तो बारा को दो से क्वाइट करें दो चक बारा फिर दो त्याएं छे कि तीन कम ती तो बारा को पैसे लिए सकते ह कि अवाज गुर्ण खंजन करेंगे तो पंद्रा तो तीन से कटेगा तीन सचे पंद्रा पांस तो पंद्रा में आदर क्या मिलेए तीन गुले पांस गुले एक फिर 21 का क्या हो जाएगा तीन गुले कि अजय सेफ निकालते हैं सबसे पहले सियर ऐकी दो सब्धाद कर्या होता है कि जो वो संख्या जो तीनों में कामन हो तीनों में यहां पर इसमें भी है इसमें सबस्क्राइब क यहांसे अर्थियुक्यानों निकालने के लिए जो तीनों में कामन वहां को उसकी सबसे बड़ी घ्राथ तो देन आ मिलें यह उसके बाद आया जो सारे बचे वह वैसे हो जाएंगे तो इंटू तो यहां से आगया और इंटू सेवन यहां से आगया तो यह तो एक इतना आ गया थ्री आगया और एल्ट्पन कितना आ 4302, सो 260 пу एल्टा में एल्टा निकालने के लिए अब कि लिए आखा तो ग्रेंध लिंवार में लिए उसके बाद हने अल्टावों माद इसे मम क्रामन वह और ऌरोपसे बड़ी ऐसे वह सबसे बड़ीहीरगं दूसरा ऑर, सलगा sunny उक्या, इस बागवेरं तीना है वाले उसक कि यह कि अ कि सकत्राइब और गाइब कि अधिए कि अधिक अधिए तो अवाज इगान खंदन के रूप में लिखेंगे तो सब्सक्तर इवात करें कर दो से नहीं होगा तीन से नहीं होगा चार से चार से पांट से इंक्तर दवाइड होकि सकर आपने आपके अभागी क्या है अम आदे तेज भी अवाज है तेज भी क्या लखेंगे तेज गुड़े एक वनतिस भी अवाज है तो बहुत को भी क्या लखेंगे एक अब क्या हमको निकालना है यहां में एक खिलावा और कोई नहीं है तो एक अब क्या होता है वह बड़ी से बड़ी संख्या जो इन तीनों को डिवाइड करें लिए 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 जो कामन होता है उसकी सबसे बड़ी घाब तो एक हो गया तो बाद की बच्चे सारे ऐसे ही निकाल लेते हैं तो सत्तरा उड़े शेइस उड़े इसको मुल्टिक्लाइब लेते हैं यह प्युक्ट्राइब टो ड्यूंट लूंट लूट जूटे सबसे घाए दो सबसे चुटाइब लगान देटक्ति बोराइब दो लुए तियारा इनको बनता देख पिए यह इसे कंड पार्ट हो गया एक बार इसमें आव बचाह सब्सक्राइब आप नो और पिछीज अवक। ट्पाइब आप नो और पिछीज तका वाजी गुणन खंजन लिखेंगे तो आठ का करीश को सबसे ब्रदाइब फिर डो चूपादयी कि फिर दो कि नीचार दो का दो आट का लोगिए आठ को सब्सक्राण नौब आपटेंगे तो क्या निजिता न Kent नो nhस से सों खरेंगे तो किkaya अब सब्सक्राणिकन की मिन जाए दो सब्सक्राद को का सब्सक्रादी थो है यानि 5 इंटू 5 इंटू इसको क्या लिपत है 5 के पाव 2 अब लोग क्या रिगा लेंगे HCF HCF क्या होता है इंटू 1 यहां इंटू 1 इंटू 1 इंटू 1 क्या होता है जो तीनों में कामन होता है उसकी सबसे बड़ी घार तो तीनों में कुछ भी कामन नहीं है और बाकी के साथ ऐसे उतर जाते हैं तो यह हो जाएगा हो क्यों इंटू 3 स्क्वार इंटू 5 स्कार एक इतना हो गया आथ गडिणों पर चीज़ बात तर गडिए पर चीज़ प्रक्राइब आप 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 हम लोग इसके पाद फोड प्वेस्चन लेते हैं क्वेस्चन नुमर फोर्थ लेते हैं लोग इसमें दिया है कि HCF 306,657 इकल टू 9 दिया है और LCM इन दोनों का ज्यात करना है तो आपको दो संख्याइन है 306,657 का HCF आपको दिया है LCM निकालना है तो एक तरीका तो यह हो सकता है कि LCM और HCF निकालने के लिए आप क्या करें 306,657 को अभाज संख्याओं के गुरणफा के रूप में लिखें उसके बाद LCM निकालें लेकिन यहां पर जो HCF दिया है तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे हमको पता है कि दो संख्याओं के लिए A और B के लिए HCF आप A B into LCM आप A B यानि दो संख्याओं A और B का HCF multiplied by उनका LCM एकुल टू क्या होता है A into B उनकी संख्याओं के गुरणफाल के बराबर होता है यह हमको पता है पहले से तो अब हम लोगों को HCF दिया है HCF 306,657 इकल तो 9 दिया है और LCM निकालना है और LCM निकालना है और संख्याओं का गुर्णफाल क्या होगा 306,657 तो यहां से आप देखिए HCF into LCM बराबर A into B तो यहां से अगर हमको LCM निकालना हो यहां से LCM निकालना हो तो LCM A B क्या हो जाएगा यह पार्ट उधर चला जाएगा बटा में तो LCM A B क्या हो जाएगा यह A into B बटा यह पूरा पार HCF A B क्या हो जाएगा दिवाइट में चला जाएगा यह फार्मूला बन गया LCM दो संख्याओं का LCM यानि LCM 306 657 बराबर 306 657 संख्याओं का गुर्णफाल संख्याओं उनका HCF 9 जाएगे fuckin नोच क्रिक श्रताइस रहत चाहओं ग्याथ आएगर रहते यह तोनिज्व और श्रताओं का उनका जाएगैं तो इसका भी उज़ कर लेते हैं लोग कि यह हमको यह याद होना चाहिए कि अगर पता हो दो संख्या हों का तो यहां आराम से निकाल सकते हैं बिना अभाज गुणनखंदन के तो संख्या होता है और दोनों संख्याइं पता है यहां से यहां से आपको निकालना था तो संख्याओं का गुरान था आपकी 306 और 679 तो सीधा से नहीं यह कर दिया कि यह फोर्थ क्वेस्टन हो गया है हम लोग फिप्ट क्वेस्टन लेते हैं कि जांच कीजिए जांच कीजिए जांच की क्या कि सी क्या किसी प्राइब संख्या एंड के लिए संख्या के लिए संख्या के प्रावर एंड आंग पर सुनने पर समाफ हो सकती है आंग पर सुनने पर कि इसकी पावर एंड क्या एंड की वैलू जैसे बदलेगी तो आपकी अलग वैलू आएगी जैसे अंकी वैलू को भी प्राप्रिक संख्या रख लें तो यहांगा 6 के पावर 10 और 6 के पावर 10 का मलद 666 दस बार गुड़ार है तो जैसे जैसे सारी प्राक्रेटिक संख्याए लेंगे तो 6 के पावर n की अलग-अलग प्राक्रेट संख्याए जैसे न बराबर अगर हां एक रखें तो इसके पावर 2 और इसकी वेलू क्या होगी ने यह रखेंगे तो इन रखेंगे तो इन रखेंगे तो इन का मतलब क्या होगा 6 के पावर N का मतलब क्या है? कि 6 into 6 into 6 into 6 कितनी बार गुणा है? N बार जैसे यहाँ पर 10 होता तो 10 बार यहाँ पर N है तो यह N बार 6-6 गुणा है 6 की पावर N का यह मतलब हुआ अब 6 के पावर N का हम लोग देखते हैं यह तो हम लोग ने देखा 6 के Power & N तम मिल नहीं किया है 6 के Power n इस कंच क्या लिख देते हैं 6 को अभारी संख्यों के गुणनपल के रोप में लिखते हैं 2 x 3 तो इंक्या हुद है 2 x 3 के Power n और 2 x 3 के Power n तम मदलब क्या होगा 2 x 3 2 x 3 2 x 3, 2 x 3, 2 x 3, 2 x 3 चाहोगा, n बार, multiply होगा, यह देखें, 2 x 3, एक बार, फिर, 2 x 3, अगली बार होगा, n की किसी पी बेलूप इले चाहोगा, यह 2 x 3, multiply होता, चला जाएगा, और ही कितनी बार, 2 x 3, multiply होगा, n बार, तो हमको यह बता चल लिया, कि जो 6 के पावरियन होगा, यानि 2 x 3 के पावरियन, इसके जो अभाज की गुणन खंडर में, 2 और 3 के अलाव कोई संख्या नहीं आ रही है, या तो 2 है या 3 है, और यह पता है कि कोई भी नंबर अगर 0 में खटम होना है, उसके लाश्ट में, यान 30, 40, 50 कोई बिले, तो यह सारे 5 से डिवाइड होंगे, 5 से सारे डिवाइड होंगे, यानि 5 से डिवाइड होंगे, यानि उसका एक अभाज गुरन खंडर 5 होता है, 5 से डिवाइड होने का मदलब, तो अभाज गुरन खंडर 5 होता है, यानि उस संख्या जिसके लाश्क में जीरो आ रहा है उसका जब आप अभाज गुरंद खंडल लिखेंगे तो उसमें एक पांच कहीं न कहीं होना चाहिए पांच का मिल्टिप्लिकिंसर होना चाहिए और जब्धि सिक्स के पावर एन पे आप एन की कोई भी वेलू रखो यह टू इंटू थरी के पावर इसके अभाज गुरंद खंडल में दो और तीन के अलावा कोई भी संख्या नहीं है और जब्धि अंक जीरो पे समाप्त होने के लिए क्या होना चाहिए अभाज गुरंद खंडल में प कि अभाज गुलनखंदर में दो और तीन के अलावाँ फूई और अभाज संख्या दो और तीन के अलावाँ और फूई तबहारी संख्या नहीं है और यह था सिस के पावर एंड के मांग को अंग सूनी पर समाप कुने के लिए समाप कुने के लिए उसके अभाज गुलनखंदर में पांच होना चाहिए तुमें पांच होना चाहिए जबकि ऐसा नहीं है अजबकि ऐसा नहीं है अता एंड के किसी भी मान के लिए एंड के किसी भी मान के लिए शिक्स के पावर एम अभी अंग सूनी पर समाप के लिए पांच हो सकता हुआ तो इसना ही रखते हैं गोगोड़ोगों आई वाल चीज।